हलो दोस्तों वेलकम बैक टो मैं चेनल रादे रादे दोस्तों और अब हम चल चुके हैं गोबर्दन परवत के दर्शन करने के बाद रादा रानी के दर्शन करने के लिए अब हम जा रहे हैं बरसाना की रादा रानी जी के दर्शन करने के लिए और आज मैं आपको दर्शन क तो दोस्तों पहुंच चुके हैं अभी बरसाना और यहां नीचे साथ सो मेटर से किलो मेटर के दूरी है पैदल और पैदल आप अगर गारी नीचे खड़ी करते हो उपर भी ला सकते हो अगर आप गारी नीचे पार्किंग करोगे तो यहां से बाइक वाले आपको 50 रुपे सवारी के साथ से उपर छोड़ते हैं इन लोगों काम यह उपर लेके आना और नीचे लेके जाना तो अगर आपके पास गारी के सुपीदा नहीं है तो यह लोग आपको बाइक में छोड सकते हैं कि ओपर गारी नहीं लेक्या हैं क्योंकि अपर पार्किंग के जाए मिलना भृत मुश्किल होता है बहुत बीड़ रहती हैं पर पहुंग कर देहिसके लेखेर ब carbon का मंदिर दोर दूर से लोगबाग आए हूए हैं जोकि रादा सरा आनसी कि लिदे अब हम यहां पर लेंगे सदूम पर्पित करेंगे उन्हें और प्रद जैन्हे सीमिना करने के लिए आप मेरे साथ बनी रहे इस वीडियो में अन्द तक मैं आपको प्रणा गहाऊंगा रादे जी के दरसन और नन्द बाबा के लाओं के लोकुल के दरसन अब बरे मेरे साथ हैं जिर निस हाब हम निकल चुके यहां से अंदर सिरिंगार कर सामान लेके यहां पे आपको कई परकार के मलाles मिल जाएंगे ग्लाब के पूलों की मिक्स पूलों की गेनदे के हर परकार के कई परकार के पूलों की मला यहां पे उपलब द रहती है चुनियां रहती है साड्यां झाल झाल दोस्तों आपको बता दू कि यहाँ पे भादिरपद महेने की सुकलपक्च को सुकलपक्च की अश्टिमी तिथी को बिसेश पूजा होती है क्योंकि इस दिन को रादा अश्टिमी के रूप में मनाया जाता है इस तन पुरान के अनुसार इस दिन रादा रानिजी का जनम यह मंदीर बरसानों में लाल और पेली पत्त्रों से बना हुआ है रादा कृष्ण जी को समर्पितिश्भव्य मंदीर का निर्मान इन्मार राजा बीर सिंग जी ने मंदीर में करवाया था बाद में इस्तान्या लोगों द्वारा पत्तर को इस मंदीर में लगवाया गया रादा रानी जी का यह मन मोहक मंदीर रमणिय मंदिर बरसाना में करीब 500 मीटर की उची पहाड़ी पर बनाय गया है जहां की सीडियों द्वारा जाय जाता है बहुती भगवे मंदिर और बहुती सुंदर मंदिर और ये है बरसाना गाउं रादा रानी जी का बरसाना गाउं जहां रादा राने जी का जनम हुआ था बरसाना गाउं में और उसी गाउं के उपर 600 मिटर के दोरी पर यह धारवी इस्तल मंदिर बना गया है आप देख सकते हो स्री लाड़ी जी महाराज का मंदिर यह आपको स्रीडिया चढ़के अंदर मंदिर में परवेश करना पड़ता है एक तरफ से जाने का रास्ता है एक तरफ से आने का रास्ता है आप देख सकते हो स्री लाड़ी जी महाराज बरसाना बरसाना गाउं में मैं आपको दर्सन करा रहा हूं रादारानी जी के भौवे मंदिर का है अब मैं आपको ले चलब रहा है और कराँ गए आपको रादारानी जी के दरसन किछे रादारानी के दरसन अब हम आचुके दोस्तों आदे देखे देखे सकते हो श्री राद रादा राने जीह का जहांस पर सिंगार जाता है मंदिर में हुर्भ पहुंच tuition क्राइंगे रादा रादा रान जी के तो आँ यह हमारी दाड़ी है वहolly yeah देखे रादारामी जी का शिंगार हो चुका है और यह है रादारामी जी उनके साथ में किष्ट मुबान जी की पर्ति में लिये इस मंदिर को रादारामी जी और किष्ट मुबान की पर्ति हमाने जाता है आते हैं रादारामी जी के शिंगार में और किष्ट मुबान की पर्त और दोस्तों यह से चार मीट के दूरी पर पड़ता है नंद गाउं जहां की नंद बाबा नंद गाउं में रहा करते थे हैं यहां से सिर्फ सिर्फ चार डूरी पर और और ले चलूँगा मैं भी आपको पहले आप दर्संग कर दीजे इस बहुत में अधर मंतर के स्मूरिनयमंदिर के किस मुणीयम यहां पर आ मलती है कर दर्शन करने के दें जो मनल हे जिकाल है यह एमारा जो दर्शना घोन बहुत ही घैना बहुत ये बरा घॉन बर्सांए पेनं लागों रादा राणी जी का यह ब्राणन और इस राधा रानी का मंदिय को महल गोलते हैं वहां से नंडगाउंwen की सब्कूतfrage तर यह लोगा की तरफ नंड बाबयां इंडवर की ठर्वन करने के लिए आप वनले की मेर्या उई नंद नगरी में आप सभी का हावी स्वागत है लेक्स अब तो रोस्त पहुंच गाओं में और यह हैं नंद गाओं की गजिया है जहां से मैं आपको दिखा रहो हूं नंद बाबा नंद बाबा के लिए नंद गाओं में श्री किष्ट बगां लोगा साल तक रहे थे अब मैं आप खोड़े चलता हूं नंद बाबा के मंदिर में और दोस्तों इल्ड गाओं की गलियों में दिवारों पे आपको स्रीकिष्ट बगवान जी के और आदर आने के जित्र मिलेंगे देखने को पेंटिंग मिलेगी ग्रिश्य मिलेंगे मन मोहग ग्रिश्य मिलेंगे काना जी के दर्सन होंगे आपको चलते चलते दिवारों पर यह किशारी दिवारें बोलती है हरे काना हरे किश्णा हरे रामा आप देख सकते हो उनको बाल पन से लेके और बा अबास्तो थो उनको साय इख है यहां पर इंदमी गाओं कि अगाओं आप अग्राव आगेन्य आपना इस नग्यादी है अगेल अगया प्रेशा नुस्त भांगेल राजबं नहीं आओं यहां पहुंछ को क हNow दो पहुंच चुके हम नंद गाउं में जो कि Nepijn यहां काऊज चलतए आथ कृष्ट्भान के मंदिर को दोस्तो आप यह दो करेगाबा के साथ राख रह ते वहां यात्रा का दर्सन करें क्योंग यह सुफिरी है और प्लीज मेल आईकन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें जो कि बिल्कुल फिरी है और घर बैटे-बैटे यात्रा के दर्सन करें और अभी यहाँ पर गेट बन लोगान। जहां समुदर्शन करेंगे और यहां पे भी पंडीजी बता रहे हैं कि आप यहां पे गाईए के लिए सेवा दे सकते हो जिसकी जितना सरदाभक्ति उतना दे सकता है कोई 500 कोई 1000 रुपए 10,000 रुपए सोथा तो दोस्तों हम आगे हैं अंदर से भार नंद बाबा काना जी और इसा अमया के दर्शन करके तो जैसे कि कल मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था पूरे गोबना परवके परकिर्मा कराये थी आपसे आपको मांसी गंगा, मांसरोबार, मखार बिंदू, पूछरी का लोटा, रादा कुंद, स्याम कुंद के दर्शन कराये थे और आप मेरे साथ घर बैटे पूर जो मंदिर है, यहां से सीडियों से अगर आप उपर जाओगे, तो यहां पर टेरेस पर चत होता है, और तो चत से आप पूरा नंद गाउं देख सकते हो, अभी मैं ले चलता हूँ आपको उपर, आप मेरे साथ बने रहे हैं इस वीडियो में, यह देखे दोस्तों, यह है नंद गाउं, सामने जो दिख रहा है नंद गाउं है, हमने चोटे में अपने घर में टेली विजन में देखा था नंद गाउं, जब कृष्ण लिदा देखा करते था घर में, तब ही देखा था और आज, परतेक्ट रूप से अपने सामने जब नंद बाबा का मंदीर और गाउं देख रहे हैं जहां से किष्ण बगवान बच्पन में जोने आठ साल यहां पर बिताया थे विसुद्ध मैया और नंद बाबा के साथ, आज हम यहां पर आके अपने आपको काफी अच्छा महसूस कर रहे हैं, मन को काफी हलका महसूस कर रहे हैं यहीं पर दोस्तों आप देख सकते हों, आप बाद दर्सन कर रहे हैं, आप दोस्तों और आप इसको जूम करके यहां से वीडियो बनागे उपर च्छत में जाके तो हर किसे गर में आपको गॉण में की करने भाद की काफी हैं, यहां can move देखने की क्या म्न आपते हरने में सब्सक्राइब के साथ में यह दोस्तों में निगाओं आप दर्संग करें निगाओं के आपको यह वीडियो कैसे लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जाके जरूर बताएगा और अरे रामा हरे किश्णो जरूर लिखेगा रादे रादे तो जरूर लिखेगा आप लोगों वीडियो कैसा लगा जरूर बताएगा कमेंट बॉक्स में जाके और आप मेरे साथ घर बैठे दर्संग करेंगे ब्रिंदा बनके आपको मैं आगे भी दर्संग कराऊंगा इसकों टेंपल प्रेम मंदिर जहां जहां हम जाएंगे आपको जरूर दर्संग कराएं यहां पर जरूर दर्संग करेंगा बहुले बाबाके ईसी मंधिर के बगल में आपको यहां पर भूले नात करेंगे और दोस्तों यहां से बहुत साबदान रहेगा क्योंकि यहां से बन्द़ किसीवी समय आपके ठोपी चस्मा पर्स या मोबाल फोन चीन सकते हैं दिफ कर देते हैं हैं इनको फूर्टी दीजिए रींक लेते के लूगपस कर देतें हैं में मुणकार ओख आपसने करें निफर Korea अब हम दोस्तों आरहे हैं नंड गाओं की गज्ञ से वापस यहां से अब आम जाएंगे तुर्फ और मैं आपको करूंगा प्रें मंझीर के धर्शन, और जह अम जाएगे बनी रहे या वीडियो में मैं आपको सारे धर्शन करूंगा, अब हम निकल चुके दोस्तों यहां स प्रेम मंदिर की तरफ तो दोस्तों आप मेरे साथ बने रहे दर्सन कराता हूं आपको थब तक लिए हंसते रहे मुस्कुराते रहे और अपने स्वास्ते का क्याल रखेगा जैसरी किष्णा रादे रादे